देखिए, आज के इस क्लास में हम लोग प्लेटी हेलमिन्थीस के बारे में पढ़ेंगे। प्लेटी हेलमिन्थीस को टेपवर्म भी कहते हैं। ये एनिमल किंगडम का चौथा फाइलम है। इसके पहले हम लोगों ने पोरीफेरा पढ़ा, पोरीफेरा के बाद सिलेंट्रेटा पढ़ा, ठीक है, सिलेंट्रेटा के बाद टीनोफोरा पढ़ा, इसके बाद प्लेटी हेलमिन्थीस आता है। देखिए, पोरीफेरा में हमने देखा कि वहाँ पर cellular level of the body organisation पाया जाता था, जबकि सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा में tissue level of the body organisation पाया जाता था। लेकिन प्लेटी हेलमिन्थीस में जो बॉडी ऑर्गेनाइजेशन होता है वो organ system, organ level of the body organisation होता है, ठीक है। तो इसका जो बॉडी होता है, आते हैं शुरू करते हैं, इसका जो बॉडी होता है ये डार्सो वेंट्रली बॉडी होता है इसका, ठीक है, मतलब चिपटा होता है एकदम, एकदम चिपटा, ठीक। यही वजह है कि इसको हम flatworm भी कहते हैं। इसमें बायलैटरली सिमेट्री पाया जाता है। बायलैटरली सिमेट्री का मतलब ये होता है कि बॉडी को सिर्फ एक बीच से काटने पर ही ये दो बराबर हिस्सों में बंटता है। अभी तक जो हम लोगों ने तीनों फाइलम को पढ़ा, जिसमें पोरीफेरा था, सिलेंट्रेटा था और टीनोफोरा था, इन तीनों में, आ, रेडियल सिमेट्री पाया जाता था, ठीक है। ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, मतलब इसमें इसके जर्म लेयर तीन पार्ट में बने होते हैं, तीन हिस्से में बने होते हैं, इक्टोडर्म, मेसोडर्म और इंडोडर्म। इसके पहले के जो तीनों फाइलम हम लोगों ने पढ़ा वहाँ पे डिप्लोब्लास्टिक होता था, मतलब पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा में डिप्लोब्लास्टिक कंडीशन पाई जाती थी, ठीक है। इसके अलावा जो, अ, टैपवर्म होता है या प्लेटीहेलमिन्थीस जो होता है, ये एसिलोमेट होता है, मतलब इसमें सिलोम नहीं पाया जाता है। देखिए, सिलोम का अभाव पोरीफेरा में भी होता है, सिलेंट्रेटा में भी होता है, टीनोफोरा में भी होता है, प्लेटीहेलमिन्थीस में भी होता है, ठीक है। लेकिन जब हम इसके आगे चलते हैं, यानी एस्केहेलमिन्थीस में चलते हैं, तो वहाँ सीडोसिलोम पाया जाता है। उसके ऊपर एनेलिडा, आर्थ्रोपोडा, मोलस्का, इकाइनोडर्मेटा, हेमिकॉर्डेटा और कॉर्डेटा में ट्रू सिलोम पाया जाता है। इसमें organ level of the organisation पाया जाता है, ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। देखिए, इसके पहले जो था मैंने बताया अभी आपको कि पोरीफेरा में cellular level of the organisation पाया जाता था, जबकि सिलेंटेरा, सिलेंट्रेटा और टीनोफोरा में tissue level of the organisation पाया जाता था। लेकिन Platyhelminthes, Aschelminthes, Annelida, Arthropoda, Mollusca, Echinodermata, Hemichordata, Chordata में organ system level of the organisation पाया जाता है। देखिए, प्लेटीहेलमिन्थीस के ज़्यादातर फॉर्म जो होते हैं, ज़्यादातर जो मेंबर होते हैं वो इंडोपैरासाइट होते हैं, लेकिन ये ज़रूरी नहीं कि सभी इंडोपैरासाइट हों, कुछ फ्री लिविंग भी होते हैं, ठीक है। तो उसको हम ठीक से अगर समझना चाहें तो, अ, इसको प्लेटीहेलमिन्थीस को जो, अ, क्लासिफाइड किया गया है उसके आधार पर समझ सकते हैं। देखिए, प्लेटीहेलमिन्थीस को तीन क्लास में बांटा गया है।
पहला क्लास है टर्बेलेरिया, जिसके मेंबर फ्री लिविंग होते हैं, मराइन होते हैं। दूसरा क्लास है मोनोजेनिया, जिसके मेंबर पैरासाइट होते हैं, लेकिन इक्टो पैरासाइट होते हैं, वो फिशेस उसेस पे इक्टो पैरासाइट होते हैं। और तीसरा क्लास है ट्रीमेटोडा, जिसके मेंबर इंडो पैरासाइट होते हैं, जैसे टैप वर्म, लिवर फ्लग, ठीक है। या मैं लिख देता हूँ, टर्बेलेरिया के जो मेंबर होते हैं फ्री लिविंग होते हैं और मरीन होते हैं, ठीक है। थोड़ी राइटिंग मेरी ख़राब है, प्लीज़ एडजस्ट कर लीजिएगा। और मैनोजेनिया के जो होते हैं ये इक्टोपैरासाइट होते हैं, इक्टोपैरासाइट ऑन फिशेस, ठीक है, फिशेस पे। और ट्रेमेटोडा जो होते हैं इसके मेंबर इंडो पैरासाइट होते हैं, इंडो पैरासाइट, जिसका कि टैपवर्म है, लिवर फ्लग है, ठीक है। तो ये Platyhelminthes के तीन क्लास हो गए, पहला टर्बेलेरिया, दूसरा मोनोजेनिया और तीसरा ट्रेमेटोडा, ठीक है। देखिए जो पैरासाइट फॉर्म होता है, पैरासाइट का मतलब होता है कि ऐसे इंडिविजुअल्स, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपने फूड के लिए किसी दूसरे पर डिपेंड रहते हैं, ठीक है। ये उनसे अपना फूड डिराइव करते हैं, लेते हैं, सक करते हैं, ठीक है। पैरासाइट का बहुत अच्छा एग्जाम्पल मैं आपको बता रहा हूँ, मॉस्किटो, ठीक है। जो लाइस होती है, जू, जो बाल में पड़ जाती है, ठीक है, वो भी पैरासाइट का एग्जाम्पल है। इसी तरह से जो जोक होता है, जोक, ठीक है, जो आपने देखा होगा, तो जोक भी पैरासाइट होता है। देखिए पैरासाइट का मतलब सीधा सीधा आप समझ लीजिए कि जो अपने फूड के लिए किसी दूसरे लिविंग बीइंग पर डिपेंड होता हो, किसी दूसरे जीवित ऑर्गेनिज्म पे डिपेंड होता हो, उसे हम पैरासाइट कहते हैं, ठीक है। पैरासाइट दो तरह के होते हैं, ठीक है। एक होता है इक्टोपैरासाइट, जिसका एग्जाम्पल लाइस, मॉस्किटोज, जोक, ठीक है। इक्टोपैरासाइट को जो बाहर से, मतलब होस्ट के बाहर से फूड को सक करता है, ठीक है। दूसरा होता है इंडोपैरासाइट, जो होस्ट के शरीर के अंदर प्रवेश कर जाता है और शरीर के अंदर ही रहता है और वहीं से फूड मटेरियल को एब्जॉर्ब करता है, ठीक है। जैसे कि आपका अभी मैंने बताया ट्रेमेटोडा क्लास का जो ऑर्गेनिज्म होता है, जैसे कि टैपवर्म, लिवर फ्लग, ये क्या करता है कि ह्यूमन बीइंग या किसी दूसरे एनिमल्स के शरीर के अंदर प्रवेश कर जाता है और अंदर से ही फूड एब्जॉर्ब करता रहता है। देखिए पैरासाइट जो होता है उसी हिसाब से इनका बॉडी भी डेवलप करता है। जैसे टैपवर्म जो फ्लैट होता है एक तरह से पैरासाइट नेचर इसका होता है, ठीक है। इसके अलावा पैरासाइट्स में आपको मैं एग्जांपल बता रहा हूँ, टैपवर्म में ही खास तरह के ऑर्गेनिज्म ऑर्गन सिस्टम डेवलप हो जाते हैं जो कि होस्ट से पैरासाइट को चिपका कर रखने का काम करते हैं, ठीक है, जिसको हम हुक या सकर, हुक और सकर कहते हैं। मैं भी आपको फिगर के द्वारा समझा रहा हूँ। जैसे कि ये आप टेपवर्म का फिगर आपको यहाँ पे शो कर रहा होगा, तो इसके ऊपर एक छोटा सा इसका सर होता है जिसके सहायता से वो होस्ट से चिपका होता है, ठीक है, ये इस तरह से, ठीक। और ये यहाँ पे छोटे छोटे हुक की दो लेयरिंग पाई जाती है, two layer of the hook, ठीक, जिसके सहायता से ये होस्ट में आ, सक करता है फूड मटेरियल को या जिसे चिपका रहता है, ठीक है। तो ये two rows of hook, two rows of hook, और इसके चारों तरफ सकर पाए जाते हैं। सकर, ये सकर जो होता है चिपका के रखता है पूरे बॉडी को इस तरह से, ठीक है। ये सकर चार होते हैं सकर, ठीक। और ये जो ऊपर जो होता है इसको रोस्टुलम बोलते हैं, रोस्टुलम, रोस्टुलम। देखिए बड़ा खतरनाक होता है टेपवर्म, ठीक है। और ये मनुष्य के शरीर में कई वर्षों तक पड़ा रहता है ये, और ये बॉडी में प्रवेश करता है। जो लोग पिग का, सुअर का मांस खाते हैं, पोर्क खाते हैं, उसके थ्रू ये बॉडी में प्रवेश करता है। इसलिए इसका जो लाइफ साइकिल जो होता है सुअर और ह्यूमन बीइंग दोनों से आ, मतलब कंप्लीट होता है ये। तो ये हम लोग के थोड़ा स्कोप से बाहर का है, यहाँ पे हम लोग को ये सब चीज़ नहीं पढ़नी है, ये ट्वेल्थ क्लास में पढ़ना है हम लोगों को, ठीक है। तो ह्यूमन बीइंग में जब ये टेपवर्म का इन्फेक्शन हो जाता है, यानी टेपवर्म जिसके शरीर के अंदर होता है ना, उसमें जानते हैं क्या होता है, सिम्टम, तरह तरह के सिम्टम डेवलप करने लगते हैं। जैसे कि लेक ऑफ एपेटाइट, उसको भूख कम लगती है, पेट में दर्द होता है, मतलब एब्डोमिनल पेन होता है, पेट हमेशा खराब रहेगा, ठीक है, अपसेट ऑफ स्टोमक, उसे मिचली आएगी, उल्टी जैसा लगेगा, ठीक है, नौसिया जिसको बोलते हैं, नौशिया, ठीक है, उसका वेट लॉस होगा, वेट लॉस, वेट लॉस, ठीक है। तो ये सिम्टम उस ह्यूमन बीइंग में दिखाई देगा, ठीक है। इसी तरह से जो लीवर फ्लक होता है, इसका जब इन्फेक्शन हो जाता है तो उसमें भी तरह तरह के इन्फेक्शन सिम्टम शो करने लगते हैं। जानते हैं जब लीवर फ्लक का इन्फेक्शन होता है तो उस डिजीज़ को फैसियोलेसिस बोलते हैं, फैसियोलिएसिस, ठीक है, फैसियोलिएसिस, ठीक। यहाँ पे लिख दे रहा हूँ फैसियोलिएसिस, ठीक, क्योंकि इसका नाम ही फैसियोला है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जो लीवर फ्लक होता है ये लीवर में इन्फेक्शन करता है, ठीक है, और ये इन्फेक्शन लंबे समय तक रहता है, मतलब 25 से 30 साल तक इन्फेक्शन बना रहता है, ठीक। और ये जानते हैं क्या, बहुत छोटा होता है, ये ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के द्वारा भी बॉडी में इधर उधर जाता रहता है, ठीक है। और जब सिम्टम इसमें जब काफ़ी इन्फेक्शन काफ़ी बढ़ जाता है तो जो मरीज होता है उसको इनडाइजेशन की शिकायत होने लगती है, मतलब जो भी कुछ खाएगा वो पचेगा नहीं, ठीक है। एब्डोमिनल पेन होने लगता है, एब्डोमिनल पेन, ठीक, डायरिया होने लगता है, कॉन्स्टिपेशन होता है, ठीक है। कॉन्स्टिपेशन मतलब, मतलब पेट हमेशा भरा भरा लगता है, कब्जियत जिसको बोलते हैं, ठीक है। तो ये ह्यूमन बीइंग में भी इसका इन्फेक्शन होता है, कई एनिमल्स में भी इसका इन्फेक्शन पाया जाता है। मैंने अभी बताया कि टैप वर्म जो होता है टीनिया सोलियम, ठीक है, इसको टीनिया सोलियम बोलते हैं, और ये लीवर फ्लक जिसको फैसियोला बोलते हैं, ये दोनों ह्यूमन बीइंग में इन्फेक्शन करते हैं, ठीक है। देखिए अब जिस देखिए इसमें जो, जो आपका प्लेटीहेलमिन्थीस जो होता है उसमें खास तरह की सेल पाई जाती है, ठीक है, जिसको हम फ्लेम सेल बोलते हैं, जिसका मुख्य काम है एक्सक्रीशन और आस्मोरेगुलेशन। एक्सक्रीशन मतलब कि उत्सर्जन, ये एक्सक्रीशन में फ्लैटवर्म के मदद करता है, साथ ही साथ आस्मोरेगुलेशन मतलब पानी को बैलेंस करता है। देखिए फ्लेम सेल बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछता है, क्वेश्चन आया हुआ है, कई बार नीट में भी पूछा जा चुका है कि फ्लेम सेल के बारे में बताइए किस में पाया जाता है, ठीक है, किस फाइलम में पाया जाता है, तो प्लेटीहेलमिन्थीस में। बोर्ड के एग्जाम में फ्लेम सेल पे शॉर्ट नोट लिखने के लिए दे सकता है, तो ये आप सीधे से लिखेंगे कि प्लेटीहेलमिन्थीस में पाया जाता है, इसका मुख्य काम एक्सक्रीशन एंड आस्मोरेगुलेशन होता है। देखिए जो फ्लैटवर्म होता है यानी प्लेटीहेलमिन्थीस जो होता है ये हर्माफ्रोडाइट होता है, यानी इसमें दोनों सेक्स एक ही ऑर्गेनिज्म में पाए जाते हैं, मतलब sexes are found in same individuals, ठीक। अब देखिए जो इसके अंतर्गत इन, इसके अंदर जो फर्टिलाइजेशन जो होता है वो इंटरनल होता है, फर्टिलाइजेशन इंटरनल, फर्टिलाइजेशन इंटरनल, ठीक। और जो डेवलपमेंट जो होता है ये through the many internal stage, मतलब जब डेवलपमेंट होता है तो इसके मैच्योरेशन और के पहले कई लार्वल स्टेज आते हैं, मतलब कई लार्वा इसमें बनते हैं, कई तरह के लार्वा बनते हैं, ठीक है। Development to the many larval stage, ठीक है। कुछ इसके मेंबर जो होते हैं जैसे प्लेनेरिया, ये रीजनरेशन को शो करता है, प्लेनेरिया सो रीजनरेशन, रीजनरेशन इसका मतलब ये हुआ कि इसको काट दे, दो हिस्से में बांट दे, तीन हिस्से में बांट दे, हर हिस्सा नया ऑर्गेनिज्म बना लेगा। जैसे मैं यहाँ फिगर बना के समझा रहा हूँ, जैसे जैसे ये मान लीजिए ये आपका प्लेनेरिया का फिगर हो गया, ये इस तरह से प्लेनेरिया होता है, ठीक है, फ्लैट एकदम होता है ये। अगर इसको हम यहाँ से काट दें, यहाँ से काट दें, चाहे ऐसे काट दें, किसी भी हिस्से से काट दें, हर हिस्सा डेवलप करके नया प्लेनेरिया बना लेगा। जैसे ये हिस्सा भी बन, बना लिया, ये भी हिस्सा बना लिया और ये भी हिस्सा बना लिया, ठीक है। ये बड़ी ही पिक्यूलियर फीचर इसके अंतर्गत पाई जाती है, क्योंकि इसकी सेल्स में ज़बरदस्त टोटीपोटेंसी पाई जाती है, ऐसी टोटीपोटेंसी जो कि अपने पूरे आर्गन सिस्टम को डेवलप कर ले, ठीक है। तो प्लेनेरिया जो होता है ये भी Platyhelminthes का मेंबर है, इसमें रीजनरेशन पाया जाता है। रीजनरेशन आपने देखा होगा वहाँ पे छिपकली की पूंछ में, छिपकली की पूंछ कट जाती है, फिर से उसकी छिपकली नई, छिपकली की नई पूंछ जम जाती है, ठीक है। लेकिन यहाँ का ये जो रीजनरेशन होता है ये गजब का होता है, मतलब पूरा का पूरा बॉडी ही डेवलप कर जाता है। ये जैसे यहाँ अब देखिए ये पार्ट कट गया तो इसमें क्या होगा, इधर सर डेवलप कर गया, इधर पूंछ डेवलप कर गई, ठीक। अब जैसे यहाँ से कट गया तो पीछे पूंछ ही डेवलप कर गई, ठीक है। अब यहाँ देखिए पूंछ वाला हिस्सा कट गया तो यहाँ इधर सर डेवलप कर गया। ये गजब का चीज़ है। जैसे आपने देखा होगा ना, तो वो आपने उसमें रक्तबीजी जहाँ पे जो दुर्गा जी जो काट देती थी तो उसका ब्लड जहाँ गिरता था वैसे नया राक्षस बन के पूरा तैयार हो जाता था। तो इसी तरह का कुछ यहाँ प्लेनेरिया में भी पाया जाता है। ये पूरा का पूरा डेवलप, इसका हिस्से को काट दीजिए, पूरा हिस्सा डेवलप करके नया बॉडी बना लेता है, ठीक है। तो देखिए जो flatworm होता है इसके दो एग्जाम्पल आपको याद करने हैं, टीनिया और फैशियोला। टीनिया सोलियम को ही टेपवर्म बोलते हैं, टेपवर्म, ठीक है। ये एंडोपैरासाइट होता है ह्यूमन बीइंग में और पिग में। इसके अलावा फैसियोला, फैसियोला को हम लीवर फ्लक भी बोलते हैं, ठीक है, लीवर फ्लक। तो आज इतना ही कहने देते हैं, ये Platyhelminthes पूरा हो गया। ये मेनली बेस ऑन एनसीईआरटी था, ठीक है। और थोड़ा सा आप इस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए, तो थोड़ा अच्छा लगेगा मुझे।